गुद मॉर्निंग क्लासेक्स पेटा आज के लेक्षर में मैं आप लोगों का चैप्टर नमबर फोर कल्पना शामला जिसकी रेडिंग में मैं आपिस आपको रिविजन में करा चुकी हूँ और इसके शॉर्ट टाइप फिलन दा ब्लांक्स में आपको भेद चुकी हूँ आज मैं इसके question answer start करी हूँ आज मैं आपको इसके 2 question answer explain करी हूँ इन्हें आप ध्यान से सुनेंगे और इनको copy में भी दिविजन में करना है तो चलिए बचो पहला question हे Why is she called an Indian American? कर दो कंडा दा छो रहुआ थो की वे भारती अमेरिकल गुला है ती एसा क्यों था तो आनों पर पताएंगे था जंग है इन करनाल हर्याना जो कलपना चामला थी उनका जनम हर्याना के करनाल जिले में हुआ था और शी वोज अन इंडियन सिजीजन वो भार्तिय थी भार्तिय देश्वासी थी बड़ शी ओबिद अमेरिकन सिजीजनशिप तो शी कॉल्ड एंडियन अमेरिकन वो भार्तिय थी उन्होंने अपनी आधी बड़ाई जो भारत में ली थी लेकिन मास्टर डिग्री के लिए जब हो यूएस से चली गई थी वहाँ पर उन्होंने एक अमेरिकन लड़के से शादी की थी जिसके बाद उन्हें अमेरिकन सिटीजन का जो दर्जा है वो मिल गया था इसलिए वो इंडियन अमेरिकन वोमन भी कहलाई ठीक है मैं फिर से रिपीट करें हो मचो कि विए वोस कलपना शामला वोन वाइज शी कॉल एंडियन अमेरिकन तो आप बताएंगे कर्व्ला शामला वोज बॉन इन कर्नाल हरियाना की कर्नाल जिले में रहते थे लेकिन उन्हों ने अमेरिकन का जो उबिदेंट अमैरिकन की शिप लेडी थी क्योंकि उन्होंने एक अम्रीकन से शादी गड़ी थी तो उनको अमेरिका का citizen मिल गया था तो इसलिए वो अन इंडियन अमेरिकन कहला ही नेक्स्ट कोशन है वैं एंड वाय डिड़ शी गो तो दे यूएसे वो यूएसे कब और क्यों गई थी शी वैंक टू यूएस ओर दे मास्टर डिगरी लैटर शीर अर्ण हर्ण दे दॉप्तर इंड एरोस्पेस इंजिनियर रिग्दी जब उन्हें मास्टर डिगरी करने थी यानि उन्होंने aerospace के बारे में जब उन्होंने study शुरू करी तो उसकी master degree लेने के लिए और बाद में doctorate की उपादी लेने के लिए वो USA गई थी तो बच्चों यह हमारे दो कोशन है chapter 4 से जिसमें 1st और 2nd कोशन मैंने आप लोगों को यहां explain किया है यह आई वोप आपको यह दोनों कोशन अच्छे से समझ में आ गए होगे यह complete दोनों कोशन अब अकलता चामला वाले chapter से आपको अपनी copy में revision में दुबारा करने है और इनको learn भी करना है Thank you